जय श्री कृष्णा, राधे राधे। वेलकम बैक टू माय चैनल, जहां हम बात करते हैं लड्डू गोपाल के भोग, वस्त्र और श्रृंगार के बारे में, पूजा पाठ से रिलेटेड। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और ठाकुर जी की कृपा आप सब पर यूं ही बनी रहे और आप सब यूं ही हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हम वीडियो। तो आज की वीडियो जो है लेकर आई हूँ मैं धर्मराजकीकहानी पर। और अगर कहानी पसंद आए तो जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नए जुड़े हैं तो बेल आइकन के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं हम धर्मराजकीकहानी। एक बुढ़िया माही थी, वह व्रत नियम बहुत कर रखती थी। एक दिन भगवान के घर से यमदूत लेने आए। बुढ़िया माई यमदूत के साथ चली गई। आगे गहरी नदी बह रही थी। बुढ़िया माई डूबने लगी। तब यमदूत ने पूछा, माई गाय दान की हुई है क्या? बुढ़िया माई के मन में गाय माता का ध्यान किया तो गाय माता उपस्थित हो गई। गाय माता की पूंछ पकड़कर बुढ़िया माई ने नदी पार कर लिया। आगे आई तो काले कुत्ते खाने लगे। काले कुत्ते खाने को दौड़ने लगे। तब यमदूत ने पूछा कि हे बुढ़िया माई, आपने कुत्ते को रोटी खिलाई क्या? बुढ़िया माई ने मन में कुत्ते का ध्यान किया तो कुत्ते चले आए। आगे चली तो काले कोए बुढ़िया माई को चोंच मारने लगे। तब यमदूत ने पूछा, यमदूत ने कहा कि ब्राह्मण की बेटी के सिर में तेल लगाने को दिया था क्या या नहीं? बुढ़िया माई ने ब्राह्मण की बेटी को याद किया तो कोई ने जो है चोंच मारना छोड़ दिया। उसके बाद जब बुढ़िया आगे, बुढ़िया माई आगे गई तो पैरों में कांटे चुभने लगे बुढ़िया माई के। तो फिर यमदूत फिर पूछने लगे। यमदूत ने कहा, हे बुढ़िया माई, आपने किसी को चप्पल दान किया है? बुढ़िया माई ने याद किया तो चप्पल अपने आप ही पैरों में आ गई। उसके बाद फिर बुढ़िया माई आगे चल दी। और आगे जब चली तो चित्रगुप्त जी ने यमदूतों से पूछा, आप किसको लेके आए हो? यमदूतों ने कहा, बुढ़िया माई ने बहुत दान पुण्य किए हैं, लेकिन धर्मराज जी का कुछ नहीं किया, इसलिए आगे के द्वार बंद हैं। तब बुढ़िया माई ने विनती की कि मुझे सात दिनों के लिए आप धरती पे जाने दीजिए, मैं इन सात दिनों में धर्मराज जी की मैं इन सात दिनों में जो है धर्मराज जी की कहानी सुनकर उद्यापन कर वापस आ जाऊंगी। धर्मराज जी ने उन्हें उनके प्राण लौटा दिए और बुढ़िया माई धरती पर चली गई। धरती पर बुढ़िया माई के शरीर में जान अपने आप वापस आ गई। सभी लोग बुढ़िया माई को जीवित देखकर भूतनी भूतनी कहकर चिल्लाकर भाग खड़े हुए। बुढ़िया माई अपने घर आई।
घर आके अपने बहू बेटे से कहा, मैं भूतनी नहीं हूँ, मैं तो धर्मराज के कहे अनुसार वापस आई हूँ। मैं प्रत्येक दिन धर्मराज की कहानी सुनकर उसका उद्यापन करके वापस परलोक चली जाऊंगी। यह सुनकर बहू बेटे ने पूजा की सभी सामग्री बुढ़िया माई को लाके दे दी, लेकिन कहानी के समय हुंकारा नहीं भरा। तब बुढ़िया माई पड़ोसन के पास गई। पड़ोसन ने कहानी सुनी और हुंकारा भी भरा। बुढ़िया माई ने सात दिनों के पश्चात उद्यापन कर दान किया। सातवें दिन धर्मराज जी ने बुढ़िया माई के लिए स्वर्ग से विमान भेजा। विमान देखकर सभी गांव वालों ने स्वर्ग जाने के लिए कहा। तब बुढ़िया माई ने कहा, मेरी कहानी तो केवल मेरी पड़ोसन ने ही सुनी है। और यह सुनकर सभी गांव वालों ने बुढ़िया माई के पांव पकड़ लिए और धर्मराज जी की कहानी सुनाने को कहा। बुढ़िया माई से कहानी सुनने के बाद सभी गांववासी विमान में बैठकर स्वर्ग पहुंच गए। सभी गांववासी को देखकर धर्मराज ने कहा, मैंने तो केवल बुढ़िया माई के लिए विमान भेजा था। बुढ़िया माई ने कहा, मेरी कहानी इन सभी ने सुनी है, इसीलिए मेरा आधे पुण्य इन्हें दे दो और स्वर्ग में वास भी दे दो। तब धर्मराज जी ने सभी गांववासियों को स्वर्ग में वास दे दिया। सो हे धर्मराज जी, जैसे बुढ़िया माई को स्वर्ग दिया वैसे ही सबको देना। कहानी सुनने वालों को और कहानी कहने वालों को, कहते सुनते हुंकारा भरने वालों को, सबको ऐसे ही आप स्वर्ग के द्वार खोल के रखना और स्वर्ग से विमान भेजकर सभी को आप स्वर्ग में उनको वैसे ही स्थान देना जैसे बुढ़िया माई को दिया था। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। जय हो धर्मराज की, जय श्री कृष्णा, जय राधे राधे।